जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, आज का जो विषय है वो विषय ये है कि इस महाशिवरात्रि पर हम भगवान शिव की किस प्रकार पूजा करें जो हमें उनका आशीर्वाद प्राप्त हो, उनकी कृपा प्राप्त हो और किस प्रकार से हम उन्हें प्रसन्न करें। देखिए मित्रों, आज का जो समय है, आज के समय में सभी व्यक्ति परेशान रहते हैं और उनके पास में कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके पास सामग्री नहीं होती पूजा के लिए और उनका सामर्थ्य भी नहीं होता है पूजा का। तो ऐसी परिस्थिति में एक सामान्य व्यक्ति किस प्रकार से पूजा कर सकता है और सामान्य पूजा से वो किस प्रकार से भगवान भोलेनाथ को मना सकता है। देखिए, अनुष्ठान बताने वाले बहुत व्यक्ति हैं जो आपको अनुष्ठान बताएंगे कि शिवरात्रि पर हमें किस प्रकार अनुष्ठान करना चाहिए। लेकिन जो व्यक्ति अनुष्ठान नहीं कर सकते, क्योंकि अनुष्ठान करना हर किसी व्यक्ति के वश का कार्य नहीं होता। सामान्य व्यक्ति होते हैं, सामान्य पूजा करना जानते हैं और उनके पास समय भी नहीं होता, सामग्री भी नहीं होती, सामर्थ्य भी नहीं होता। तो ऐसी परिस्थिति में हम किस प्रकार भोलेनाथ की पूजा करें जिससे वो हम पर प्रसन्न हो जाएं और हमें आशीर्वाद प्रदान करें। देखिए मित्रों, भगवान शिव एक बहुत ही भोले भगवान हैं, यानी भोले उनको इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। उनको प्रसन्न करने के लिए अगर आप केवल एक जल का लोटा ही उनके, उनको स्नान करा देते हैं एक लोटे जल से ही, तो वो उससे भी प्रसन्न हो जाते हैं। और इससे सस्ता और इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता किसी देवता को प्रसन्न करने के लिए, क्योंकि जल का तो कोई मूल्य नहीं होता। तो इस प्रकार से आप जल के द्वारा भी भगवान भोलेनाथ को मना सकते हैं। और इस बार जो शिवरात्रि पड़ रही है, महाशिवरात्रि है, तो महाशिवरात्रि को अगर आप भोलेनाथ को मनाना चाहते हैं, वो भी बिना किसी पैसा खर्च किए, बिना किसी के सामग्री के भी आप भोलेनाथ को मना सकते हैं छोटी-छोटी वस्तुओं के माध्यम से। देखिए, सबसे पहले तो आपको शिवरात्रि के दिन उठना है, स्नान आदि करना है। लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जो स्त्रियां हैं, जो कन्याएं हैं, वो अक्सर शिवरात्रि को बाल धोती हैं, तो बाल उनको नहीं धोना चाहिए। अगर आपके बाल अशुद्ध हैं तो आपको पहले दिन धो लेने हैं, शिवरात्रि के दिन बाल नहीं धोने चाहिए। और अगर कोई आपको इमरजेंसी है तब आप धो सकते हैं, लेकिन कोशिश यही करें कि शिवरात्रि के दिन आप बाल ना धोएं। उसके बाद में आप एक सामान्य पूजा करें, सामान्य भगवान भोलेनाथ की। आप शिव शिवालय में जाएं, वहाँ पर जा कर के आपको jalabhishek करना है। और उसके बाद में जो भी आपके घर में चीज़ वस्तु है, जैसे आपके पास दूध भी मिल सकता है, आपके पास दही भी मिल सकता है, आपके पास शक्कर भी मिल सकता है, आपके पास शहद भी मिल सकता है, आपके पास घी भी मिल सकता है, जो चीज़ भी है, क्योंकि भोलेनाथ को पंचामृत अति प्रिय होता है। तो पंचामृत आप करें, अगर आपका सामर्थ्य नहीं है रुद्राभिषेक कराने का, क्योंकि रुद्राभिषेक में भी ये सभी चीज़ों का प्रयोग किया जाता है और आज के समय में दक्षिणा भी देनी पड़ती है तो लोगों का सामर्थ्य नहीं होता, हर कोई व्यक्ति रुद्राभिषेक नहीं करा सकता। तो इसलिए आप स्वयं भी रुद्राभिषेक कर सकते हैं भोलेनाथ का पंचामृत के माध्यम से। तो पंचामृत के आपको मंत्र बोलने नहीं आते तो उनका सबसे उत्तम मंत्र होता है जिससे भगवान बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, वो है पंचाक्षरी मंत्र, यानी नमः शिवाय। तो जब आप ये सभी चीज़ें यानी पंचामृत आप भोलेनाथ को अर्पण करें, पहले जल का लोटा चढ़ाएँ, फिर उसके बाद में आपको पंचामृत अर्पण करना है। और पंचामृत अर्पण करते हुए आपको नमः शिवाय नमः शिवाय का जाप करते रहना है लगातार, क्योंकि अगर आप उनकी कोई स्तोत्र नहीं जानते, बड़े बड़े मंत्र नहीं जानते, तो केवल नमः शिवाय के माध्यम से ही आप भोलेनाथ को मना सकते हैं। तो ये सब कुछ अर्पण करते हुए आपको उनका जलाभिषेक करना है, रुद्राभिषेक करना है। और रुद्राभिषेक आप फूलों से भी कर सकते हैं, फलों से भी कर सकते हैं, गुलाब की पंखुड़ियों से भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको उनका रुद्राभिषेक करना है। और रुद्राभिषेक करने के बाद में उनको पुनः स्नान कराना है, यानी जिस प्रकार से आप शिवलिंग पर ये सभी पंचामृत चढ़ाते हैं तो शिवलिंग की सफाई आपको पुनः करनी है, बिल्कुल साफ कर देना है, कोई भी चीज़ उनके ऊपर लगी ना रहे, ये आपको विशेष ध्यान करना है। अगर आप ऐसे ही वहाँ पर शिवलिंग को गंदा छोड़ देते हैं तो आपको कोई भी पुण्य प्राप्त नहीं होता है। बहुत से लोग ऐसी गलतियाँ करते हैं, हम भी मंदिर में जाते हैं, नित नित अन्य अन्य लोगों को देखते रहते हैं, तो वो क्या करते हैं, पंचामृत चढ़ाने के बाद में एक लोटा जल चढ़ा करके और शिवलिंग को उसी प्रकार से गंदा सना छोड़ देते हैं, यानी दही भी वहीं पड़ी रहती है, दूध भी, सब कुछ ऐसे ही फैला रहता है। तो आपको कोई फल प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि भगवान को किस प्रकार से प्रसन्न किया जाता है। तो ये सब चढ़ाने के बाद में आपको शिवलिंग को पूर्णतः साफ कर देना है। उसके बाद में आप या तो शिवालय में बैठकर, यानी जो मंदिर होता है वहाँ पर बैठकर, या वहाँ पर ज़्यादा भीड़ होती है तो आप अपने घर में बैठ करके देसी घी का दीपक जला करके भोलेनाथ का आह्वान करें। और उसके बाद में अगर आप कोई मंत्र नहीं जानते तो सब मंत्र जानते हैं ओम नमः शिवाय का, तो आपको बैठ करके यथाशक्ति ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ एक जितनी माला जाप आप कर सकते हैं उतनी माला आपको जाप करनी है, जितनी आपकी सामर्थ्य है। अगर आपकी सामर्थ्य इक्कीस माला की है तो आप इक्कीस माला करें, उससे ज़्यादा किया तो उससे ज़्यादा करें, क्योंकि महाशिवरात्रि पर सभी शक्तियाँ जागृत रूप में होती हैं। और इस दिन जितना भी आप जाप करेंगे, एक समय करें, दो समय करें, चार पहर करें, क्योंकि शिवरात्रि है और रात्रि में ही भगवान शिव की पूजा विशेष फलदायी होती है। तो आपको क्या करना है, आपको सुबह भी पूजा करनी है, आपको रात में भी पूजा करनी है। तो रात के समय भी आप पूजा करें।
और अगर आप रात्रि में जागरण कर सकें, यानी पूरी रात अगर आप जाप कर सकें, पूरी रात भजन कर सकें, भगवान का कीर्तन कर सकें तो वो भी करें, क्योंकि शिवरात्रि है तो रात्रि में, इस रात्रि में शयन नहीं करना चाहिए, ऐसा माना जाता है। तो इसलिए आप जाग सकते हैं तो जाग करके भगवान भोलेनाथ का जाप करें, कीर्तन करें, भजन करें। तो अगर आप ये करते हैं, क्योंकि अगर ये आप करते हैं तो इसमें आपका कोई पैसा खर्च नहीं हो सकता। आपकी शारीरिक मेहनत है, अगर आप सामग्रियों से भगवान को नहीं मना सकते तो आप अपने भाव के माध्यम से भगवान को मना सकते हैं। आप आप शारीरिक श्रम करके भगवान को मना सकते हैं, आप जाप करके भगवान को मना सकते हैं, क्योंकि जाप एक ऐसी चीज़ है जिससे देवता को ऊर्जा मिलती है, आपको भी ऊर्जा मिलती है, तो जाप के माध्यम से आप उनको मना सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको शिवरात्रि के दिन में ये सभी कार्य करके भगवान शिव को आसानी से आप मना सकते हैं। इसीलिए हमने कोई अनुष्ठान आपको नहीं बताया है, हमने केवल एक सामान्य पूजा आप सभी को बताई है। अनुष्ठान आपको बताने वाले बहुत मिलेंगे, लेकिन आप सामान्य पूजा कर सकते हैं। गृहस्थ व्यक्ति हैं, सामान्य पूजा के माध्यम से भगवान भोलेनाथ को मना करके आप पुण्य के भागी बनते हैं, उनकी कृपा के भागी बनते हैं। तो मित्रों, इसी बीच में अगर आप और भी चाहते हैं कि आपके साथ और कुछ भी अच्छा हो, जो व्यक्ति लड़ाई झगड़े जिनके पति पत्नियों में रहते हैं, तो इस दिन वो भगवान भोलेनाथ और माँ पार्वती का गठबंधन करें। गठबंधन करने से, क्योंकि जिस प्रकार से माँ शक्ति और शिव एक हैं, और जब उनका गठबंधन किया जाता है तो वो आपको आशीर्वाद देते हैं, यानी आप उनको दो से एक कर देते हैं गठबंधन के माध्यम से, तो वो आपको आशीर्वाद देते हैं। तो जो पति पत्नी के बीच का मन मुटाव है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है। और जो स्त्रियाँ प्रत्येक तिरोक्षी के दिन गठबंधन करती है, उनका वैवाहिक जीवन बहुत सुखी रहता है। तो शिवरात्रि के दिन अगर आप पति पत्नी आपके साथ लड़ाई झगड़े आपस में रहते हैं तो आप गठबंधन अवश्य ही करें, बहुत विशेष फलदायी है, क्योंकि बहुत बड़ा दिन रहता है। तो मित्रों, ये थी जानकारी आप सभी के लिए। माँ भगवती से यही प्रार्थना करते हैं कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।